हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम लोग एक नया टॉपिक कर रहे हैं, दैट इज collision. ठीक है, collision एक केस है जहाँ पे हम लोग जो दोनों कंजर्वेशन लॉज पढ़े हैं हम लोग, law of conservation of linear momentum और law of conservation of energy, ये दोनों को हम लोग अप्लाई करेंगे। ठीक है, ये दोनों का एप्लीकेशन वाला टॉपिक है ये। We will be applying law of conservation linear momentum and in, uh, some kind of collision we will also apply law of conservation of energy. ठीक है, अच्छा collision एक ऐसा केस है जहाँ पे, uh, कंजर्वेशन लॉज ही एक ओनली अप्रोच रहेगा। यहाँ पे न्यूटन्स लॉज नहीं अप्लाई कर पाएंगे हम लोग, uh, नहीं अप्लाई कर पाएंगे इसका मतलब ये नहीं कि वो एप्लीकेबल नहीं होता है, एप्लीकेबल होता है। न्यूटन्स लॉज तो पूरे क्लासिकल सिस्टम में एप्लीकेबल होता है, लेकिन हम लोग नहीं कर पाएंगे। हम लोग इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि collision के केस में जब दो बॉडी हिट करेगा एक दूसरे को, ठीक है, तो वो हिट करेगा तो वो फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए कांटेक्ट में आएगा और उसी टाइम में ये एक दूसरे पे फोर्स लगाएगा। ठीक है, अब वो फोर्स का एग्जैक्ट मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शन अवेलेबल नहीं रहेगा आपको, मतलब फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए एक दूसरे को हिट करेगा, एक दूसरे के कांटेक्ट में आएगा और उस समय एक दूसरे पे वो इम्पल्सिव फोर्स अप्लाई करेगा। वो इम्पल्सिव फोर्स का क्या वेरिएशन है क्वालिटेटिवली तो थोड़ा बहुत फिर भी हम लोग बता सकते हैं कि जैसे ही कांटेक्ट में आएगा इम्पल्सिव फोर्स बढ़ता जाएगा, एक समय मैक्सिमम आएगा और फिर जब डिटैच करेगा तो उसमें फिर धीरे धीरे घट के जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो वो तो क्वालिटेटिवली हम लोग समझ रहे हैं, लेकिन इसका मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शन अवेलेबल नहीं रहेगा आपको। तो ऐसे केस में हम लोग न्यूटन्स लॉ अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि फोर्स का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन अवेलेबल नहीं रहेगा। ठीक है, कंप्लीट डिस्क्रिप्शन अवेलेबल नहीं रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग नहीं अप्लाई कर पाएंगे न्यूटन्स लॉ, हम लोग कंजर्वेशन लॉज अप्लाई करेंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं टॉपिक। ठीक है, and before I begin let me introduce myself. I am Vishal Devarshi and I am faculty at Trajectory Education और मैं कई सालों से फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, लगभग समझिए 20 साल हो गए। ठीक है, तो ये टॉपिक हम लोग शुरू करते हैं collision. देखिए collision का दो तरीके से हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं। एक तो है based on conservation of energy, मतलब collision के समय energy conserve होगा या नहीं conserve होगा, मतलब conservation of energy का मतलब conservation of mechanical energy. जहां भी हम energy बोल रहे हैं मतलब मैकेनिकल energy का कंजर्वेशन का बात कर रहे हैं। तो बेस्ड ऑन की collision के समय मैकेनिकल energy conserve होगा या नहीं होगा उसके बेसिस पे हम लोग एक क्लासिफिकेशन करते हैं, that is elastic collision and inelastic collision. ठीक है, और एक और क्लासिफिकेशन हम लोग देखेंगे that is head on collision and oblique collision. ठीक है, तो हेड ऑन और ऑब्लिक का भी थोड़ा देर में डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग elastic और inelastic collision डिस्कस किया जाए। Elastic collision और inelastic collision हम लोग पहले डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो let's discuss elastic and what is elastic and ये डिस्कस कर लिया जाए पहले, ठीक है, elastic and inelastic collision. देखिए सपोज करो दो बॉडी है, एक बॉडी m1 मास का है और दूसरा बॉडी m2 मास का है, और सपोज को इनिशियली ये v1 से मूव कर रहा है और ये से v2 से मूव कर रहा है, मूव विथ v1 और दूसरा v2 से मूव कर रहा है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है। अब सपोज करो, suppose v1 is more than v2, अगर v1 v2 से बड़ा होगा तो दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होगा वो धीरे धीरे घटता जाएगा, है ना। अगर v1 v2 से बड़ा होगा तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा, ठीक है। और एक समय ऐसा आएगा जब v1 v2 को, सॉरी m1 m2 को हिट कर देगा। अगर v1 लेस देन v2 है फिर तो collision होगा ही नहीं आपका, ठीक है, फिर तो collision का क्वेश्चन ही नहीं उठता है। लेकिन अगर मान लो v1 ग्रेटर देन v2 है, उस केस में दोनों बॉडी के बीच का जो डिस्टेंस है वो घटता जाएगा और एक समय ऐसा आएगा जब m1 m2 को हिट करेगा, m1 will hit m2, m1 m2 से टकरा जाएगा, ठीक है। जब हिट करेगा तो एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए दे विल बी टुगेदर दोनों। ये बिफोर collision का केस हो गया, बिफोर collision. जब हिट करेगा तो वो दोनों एक दूसरे पे इंपल्सिव फोर्स लगाएगा, समझ में आ रहा है आपको? दोनों एक दूसरे पे इंपल्सिव फोर्स लगाएगा। इंपल्सिव फोर्स क्या होता है? इंपल्सिव फोर्स का मतलब है large force acting for small time. Impulsive force का मतलब है impulsive force is basically large force acting for very small time. Force का मैग्नीट्यूड ज्यादा है लेकिन बहुत कम समय के लिए एक्ट करता हूँ। ये ऐसा ही फोर्स collision के समय होता है। जैसे मान लो कोई बॉल है, अब बॉल को फेंक दिया हमने वॉल पे, अब वॉल के बिल्कुल थोड़ा देर तक मतलब बहुत फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए कांटेक्ट में रहेगा और वॉल और जो बॉल है एक दूसरे पे बहुत लार्ज फोर्स लगाएगा फॉर वेरी स्मॉल टाइम, ठीक है। Force acting for a large force acting for small time, we call it impulsive force, we call it impulsive force. तो ड्यूरिंग collision क्या होगा? ड्यूरिंग collision जब वो कांटेक्ट में आएगा तो वहां पे m2 जो है m1 पे एक इंपल्सिव फोर्स लगाया, सपोज वो इंपल्सिव फोर्स n1 है और m1 M2 M1 पे इंपल्सिव फोर्स लगाएगा और M1 M2 पे एक इंपल्सिव फोर्स लगाएगा। M1 जो N2 है that is force applied by M1 on M2, और N1 क्या है, force applied by M2 on M1। तो N1 N2 यहाँ पे इंपल्सिव फोर्स है, ये एक इंपल्सिव फोर्स है, ठीक है। आइए बहुत थोड़े समय के लिए, मतलब फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए कांटेक्ट में रहेगा और उस फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए वो ये इंपल्सिव फोर्स, मतलब इंपल्सिव फोर्स कहते ही तभी हैं जब वो कुछ ही बिल्कुल स्मॉल टाइम के लिए एक्ट करता है, तभी इसको इंपल्सिव फोर्स बोलते भी हैं, ठीक है। और इंपल्सिव फोर्स की वजह से क्या होगा, v1 का वेलोसिटी घट जाएगा, v1 का सॉरी मतलब m1 का वेलोसिटी जो है वो कम हो जाएगा, m1 का वेलोसिटी कम हो जाएगा, मान लो कम होके हो गया v1 डैश, ठीक है। और m2 का वेलोसिटी बढ़ जाएगा क्योंकि यहाँ पे n2 जो है वो v2 के डायरेक्शन में है और n1 जो है v1 के अपोजिट है, n1 जो है v1 के अपोजिट है, ठीक है। तो m2 का वेलोसिटी जो है वो बढ़ जाएगा, ठीक है, m2 का वेलोसिटी बढ़ जाएगा आपका। तो v1 डैश और v2 डैश जो वेलोसिटी हो गया आफ्टर collision हो गया, ये वेलोसिटी आफ्टर collision हो गया। ये केस हो गया ड्यूरिंग collision, ड्यूरिंग collision, ठीक है। This is the velocity, sorry, this is the case during collision, alright. अब आपको इसमें जो v1 v2 है वो तो दिया रहेगा, इनिशियल तो स्टेट दिया रहेगा। अब आपको निकालना होगा कि आफ्टर collision v1 डैश और v2 डैश क्या है, v1 डैश और v2 डैश क्या है, ये आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। You have to find out v1 dash and v2 dash velocity of the two body after collision. Before collision usually आपको दिया रहेगा, या क्वेश्चन फॉर्मुलेट कैसे भी कर सकता है, उसका आपको आफ्टर collision दिया रहे तो बिफोर collision निकालने के लिए आएगा, ठीक है। तो यूजुअल केस में आपको बिफोर collision दिया रहेगा, आफ्टर collision निकालने के लिए आएगा, ठीक है। तो इंपल्सिव फोर्स का थोड़ा और बता दें आपको हम। देखिए ये हमने आपको बताया कि फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए ये अप्लाई होता है। तो ये जो फोर्स है, मान लो अगर वेक्टर फॉर्म में इसको लिखते हैं, तो अगर मान लो इसको तुम ले लेते हो पॉजिटिव, और इस डायरेक्शन को ले लेते हो नेगेटिव, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा, अगर वेक्टर फॉर्म में ऐसा लिखा जाए तो I write it as this. मतलब यूजुअली क्या होता है, जब if F is impulsive force, if F is impulsive force and if it acts for very small time, if it acts for very small time, it leads to change in linear momentum. It leads to change in linear. देखिए कहाँ से आता है, मैं पहले वो बताता हूँ आपको, पहले ये कहाँ से आता है पहले ये बताते हैं आपको। जैसे न्यूटन सेकेंड लॉ आप जानते हैं, न्यूटन सेकेंड लॉ क्या बताता है, dp by dt is equals to F, ठीक। अब अगर डीपी को उधर ले जाए, सॉरी डीपी को dt को उधर ले जाए, तो ऐसे लिखा सकता है ये, हम्म, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग, and this is equal to what, suppose Pi is the initial, uh, linear momentum and PF is the final linear momentum, तो हो जाएगा PF minus PI। अब एक चीज समझो, ये F जो है बहुत कम समय के लिए लग रहा है, ये F बहुत कम समय के लिए लग रहा है। अच्छा मान लो, मतलब हम क्लेम तो नहीं कर सकते ऐसा कि मतलब F कांस्टेंट रहेगा, लेकिन सपोज करो कि वो इंपल्सिव फोर्स कांस्टेंट है, सपोज करो, ठीक है, तो ये क्या लिखाएगा, ये लिखाएगा F डेल्टा T, ऐसे लिखा जाएगा। F अगर कांस्टेंट है उस ड्यूरिंग स्मॉल, uh, टाइम इंटरवल, वो मान लो इंपल्सिव फोर्स कांस्टेंट है, तो ऐसे लिखाएगा ना, तो हो जाएगा आपका PF, uh, change in linear momentum equals to F delta T। अब डेल्टा टी बहुत छोटा है, delta T is very small. अब डेल्टा टी बहुत स्मॉल है तो ये जो change in linear momentum finite तभी होगा, change in linear momentum considerable तभी होगा जब ये फोर्स बहुत आपका हाई हो जाएगा। समझ रहे आप? इंपल्सिव फोर्स जब ये, अगर मान लो इंपल्सिव फोर्स ना हो, ये मान लो ये एफ इंपल्सिव फोर्स नहीं है और डेल्टा टी बहुत कम है, उस केस में क्या होगा, this will tend to zero and in that case there won't be any change in linear momentum. लेकिन अगर इंपल्सिव फोर्स एक्ट कर रहा है, अगर इंपल्सिव फोर्स लार्ज फोर्स, अगर एफ बहुत लार्ज है और इवन इफ वो बहुत कम समय के लिए एक्ट करेगा, means F is large, delta T is small, then in that case this will be finite. मतलब कहने का मतलब है कि अगर एफ बहुत, एफ भी कम है और delta T tending to zero है, उस केस में तो ये P F minus P I almost zero हो जाएगा, उस केस में लीनियर momentum कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर यही स्मॉल टाइम बेशक हो, लेकिन अगर एफ बहुत लार्ज हो जाएगा, उस केस में F delta T will be finite, means there will be finite change in the linear momentum of the body on which impulsive force is acting. जिस बॉडी पे इंपल्सिव फोर्स एक्ट कर रहा है, ठीक है, even if impulsive force acts for very small time, तभी उसको इंपल्सिव ही बोलते हैं। इंपल्सिव का दो कैरेक्टरिस्टिक है, एक तो वो लार्ज फोर्स होता है और एक छोटे समय के लिए एक्ट करता है, ठीक है। छोटे समय के लिए एक्ट करने के बावजूद चूंकि ये लार्ज है इसलिए ये प्रोडक्ट फाइनाइट होता है, और उस केस में हम लोग कहते हैं अगर इंपल्सिव फोर्स एक्ट कर रहा है तो उसके momentum में किसी भी बॉडी पे इंपल्सिव फोर्स एक्ट करेगा, उसके momentum में फाइनाइट चेंज आएगा, और इस चेंज इन momentum को हम लोग इंपल्स बोलते हैं। This change in momentum which is due to action of impulsive force. Change in linear momentum due to action of impulsive force on the body is called impulse. इसको हम लोग impulse बोलते हैं, because impulse, change in linear momentum को हम लोग impulse बोलते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ, यहाँ पे हम लोग बात करें, यहाँ अगर मान लो इसका इक्वेशन लिखे यहाँ पे हम लोग, सपोज करो ये मिटा रहे हैं, अगर इसको हम लोग लिखें वेक्टर फॉर्म में तो क्या हो जाएगा, N one minus I cap D T equals to, ये मान लो डेल्टा टी के लिए एक्ट किया, this is equal to what, change in linear momentum, change in linear momentum M one V one dash I cap minus M one V one I cap, ऐसे लिखा जाएगा। F D T equals to, F is impulsive force equals to final linear momentum minus initial linear momentum. अच्छा, एम टू के लिए क्या लिखा जाएगा, यही चीज एन टू, ये तो पॉजिटिव डायरेक्शन में लग रहा है, D T equals to M two V two dash I cap M two, ऐसा लिखा जाएगा। इसको हम लोग चाहें तो, आ, ऐसा लिख सकते हैं कि एन वन, अच्छा एक चीज और समझिए, एन वन एन टू जो है, एन वन एन टू जो है वो एक्शन रिएक्शन फोर्स होगा, क्योंकि ये, अ, अगर N one is the impulsive force exerted by M two on M one, then M one will also exert a reaction force. तो N one N two as per Newton's third law ये एक्शन रिएक्शन फोर्स होगा। तो सपोज को एन वन को अगर एन लेते हैं तो एन टू का वैल्यू भी एन रहेगा, मतलब वेक्-, वेक्टर साइन के साथ माइनस और प्लस एन लिखेंगे, बट यहाँ पे तो हम लोग वेक्टर साइन, वेक्टर को तो आई कैप से डिनोट कर रहे हैं, तो ये क्या लिखा जाएगा, minus N D T equals to M one V one dash M one V one. ये क्या लिखा जाएगा, जो magnitude by N one N two तो सेम रहेगा ना आपका, एक्शन रिएक्शन फोर्सेज है, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं। तो इंपल्सिव फोर्स का मीनिंग समझ में आ रहा है, इंपल्सिव फोर्स और इंपल्स क्या होता है, impulsive force is large force acting for small time, ठीक है। और चूंकि वो स्मॉल टाइम के लिए भी एक्ट कर रहा है, लेकिन चूंकि फोर्स बहुत लार्ज होता है तो उसका प्रोडक्ट जो है वो फाइनाइट होता है। तो whenever impulsive force acts on the body it leads to finite change in the linear momentum. जब भी इंपल्सिव फोर्स एक्ट करता है बॉडी पे तो इवन इफ वो कम समय के लिए एक्ट कर रहा है तब भी एफ डेल्टा टी, एफ बहुत हाई है, डेल्टा टी बहुत छोटा है, लेकिन उसका प्रोडक्ट फाइनाइट हो जाएगा क्योंकि एफ बहुत हाई है। तो इवन इफ डेल्टा टी बहुत कम है लेकिन एफ चूंकि हाई है तो एफ डेल्टा टी एक फाइनाइट वैल्यू आएगा। तो जब भी इंपल्सिव फोर्स किसी बॉडी पे लगेगा तो उसमें एक finite change in linear momentum आ जाएगा, ठीक है, एक फाइनाइट चेंज इन लीनियर momentum आपका निकल के आएगा और उस चेंज इन लीनियर momentum को हम लोग इंपल्स बोलते हैं। तो अच्छा, एन वन एन टू दोनों एक्शन रिएक्शन फोर्सेज हैं, तो magnitude wise they will be equal, ठीक है, magnitude wise they will be equal, तो ऐसे भी हम लोग लिख सकते हैं इक्वेशन, ठीक। कोई नहीं, ये तो अलग चीज मैंने बता रहा था आपको, इंपल्सिव फोर्स चूंकि यहाँ लगता है इसलिए क्लियर करना जरूरी था। अब देखिए हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव अगर मान लो वी वन वी टू दिया हुआ है तो हम लोगों को वी वन डैश और वी टू डैश निकालना है, वी वन डैश और वी टू डैश निकालना है। दो अननोन है, दो अननोन है, दो इक्वेशन चाहिए, तभी ये दोनों अननोन फ्रीज होगा, ठीक है, तभी ये दोनों अननोन निकाल पाएंगे ना, ठीक है। तो एक इक्वेशन तो बड़ा ऑब्वियस है, वो ये है कि अगर मान लो इसको हम लोग system ले लें, अगर ये इसका, अच्छा यहाँ पे इंपल्सिव फोर्स एन जो है उसका कंप्लीट डिस्क्रिप्शन नहीं पता है, मैथमेटिकली क्या डिस्क्रिप्शन है। यहाँ भी जब मैं एफ को बाहर निकाल रहा था तो बड़ा आ, वो था, मतलब क्या उसको बोलते हैं, बहुत श्योर हम मान ले, ऐसे बोले मान ले एफ कांस्टेंट है, होता नहीं, हो नहीं सकता ना। देखो जब कोई चीज टकराएगा तो शुरू में फोर्स, इंपल्सिव फोर्स थोड़ा सा कम होगा, धीरे धीरे बढ़ेगा, डिफॉर्म कर जाएगा, फिर बढ़ेगा, फिर कांस्टेंट, फिर जाके घटेगा, ठीक है। तो बहुत अजम्पशन लेके हम बोल रहे थे कि चलो मान लो एफ कांस्टेंट है तो एफ बाहर निकालते, F delta F D T को, इंटीग्रल को एफ डेल्टा टी बोल दिया था, ठीक है। बट ये भी जो हमने लिया था ये कोई मतलब ये बस मैथमेटिकली ये प्रूव करने के लिए कि एफ बहुत बड़ा है तो डेल्टा टी बहुत छोटा होगा तब भी वो integral F D T finite रहेगा, बस उसके लिए हमने एफ को बाहर निकाला था, ठीक है। But we can not say with surety कि एफ जो इंपल्सिव फोर्स लग रहा है वो कांस्टेंट होगा, नहीं, जरूरी नहीं है, ठीक है। कांस्टेंट जरूरी नहीं कि कांस्टेंट इंपल्सिव फोर्स हो, कोई डिफॉर्मेशन वगैरह भी इन्वॉल्व रहता है हमेशा। तो इसका एन का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन नहीं पता है, तो न्यूटन्स लॉज अप्लाई करके बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग momentum conserve कर सकते हैं, लीनियर momentum conserve कर सकते हैं। अगर मान लो हम लोग इस पूरे को system मान लें, M one M two will be part of a system, M one M two together को एक system मान लें, तो उस केस में जो इंपल्सिव फोर्स है वो इंटरनल फोर्स हो जाएगा।
इंपल्सिव फोर्स जो आपका है वो इंटरनल फोर्स हो जाएगा, ठीक है, और हम लोग लीनियर momentum उसका कंजर्व कर सकते हैं। तो लीनियर momentum कंजर्वेशन अगर करेंगे हम लोग इसका तो क्या आएगा, एम वन वी वन, अगला पेज पर लिख देते हैं, ठीक है। Linear momentum after collision is what? Linear momentum after collision is m1 v1 dash m2 v2 dash। अब बिफोर collision क्या हो जाएगा, m1 v1 plus m2 v2, ठीक। ये आपका इक्वेशन वन हो गया। अब देखिए तो लीनियर momentum तो कंजर्व होगा, लीनियर momentum कंजर्व रहेगा, ठीक है। यहाँ पे इवन दोनों टकराएगा तो they will exchange linear momentum. मैंने आपको बताया था कि अगर दो बॉडी एक दूसरे फोर्स एक्सर्ट करता है तो जितना लीनियर momentum एक का बढ़ेगा उतना ही लीनियर दूसरे का घटेगा। और लीनियर momentum देखिए एक ही टाइप का होता है, energy तो कई तरह के होते हैं, तो जब दो बॉडी टकराते हैं तो energy हो सकता है कई कुछ और अदर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, लेकिन लीनियर momentum का दो टाइप नहीं होता है। अगर एक बंदा लीनियर momentum लूज कर रहा है तो दूसरा ऑफकोर्स गेन करेगा, और जितना एक लूज करेगा उतना ही दूसरा गेन करेगा, क्योंकि तीसरा बॉडी है नहीं कहीं पे, तो जितना एक बॉडी लूज करेगा लीनियर momentum उतना ही दूसरा गेन करेगा। ये हमने law of conservation linear momentum जब हम पढ़ा रहे थे तो बहुत क्लियरली आपको प्रूफ करके बताए थे मैथमेटिकली कि कैसे जब दो बॉडी एक दूसरे पे फोर्स एक्सर्ट करता है तो जितना एक बॉडी लीनियर momentum गेन करता है उतना ही दूसरा लूज करता है। इसलिए अगर दोनों बॉडी को एक system मान लिया जाए तो linear momentum will be a conserved quantity, क्योंकि उस केस में जो फोर्स है वो आपका इंटरनल फोर्स बन जाएगा। वही यहाँ पे हो रहा है, एन इंटरनल फोर्स हो गया तो इंडिविजुअली लीनियर momentum दोनों का बदल रहा है, लेकिन जितना एक बंदा लीनियर momentum लूज कर रहा है उतना ही दूसरा गेन कर रहा है। वो यहाँ भी आपको दिख रहा होगा, देखिए यहाँ ये क्या है, ये आपका, अ, M one V one, V one dash क्या है, V one dash V one से छोटा हो जाएगा क्योंकि एन जो है वी वन के ऑपोजिट लगा है, तो इसका लीनियर momentum क्या हो रहा है, ये आपका नेगेटिव है, ठीक है। ये चेंज इन लीनियर momentum, ये इसका यहाँ पे लीनियर momentum कम हो रहा है, ठीक है। और जितना कम हो रहा है उतना ही यहाँ बढ़ रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पे अगर ये मान लो डेल्टा पी वन ले लें इसको, ये this is delta P one and this is delta P two, ठीक है। या यहाँ लिख दो वेक्टर फॉर्म में, यहाँ लिख लो, अगर ये मान लो डेल्टा पी वन है और ये सपोज को डेल्टा पी टू है और मैग्नीट्यूड वाइज दोनों एन है, तो यहाँ से आप बोल सकते हो ना कि delta P one is minus of delta P two. मतलब एक बंदा जितना लीनियर momentum लूज कर रहा है दूसरा उतना ही गेन कर रहा है। तो यहाँ से आप क्लियरली ये भी बोल सकते हो कि delta of P one plus P two is zero. मतलब लीनियर momentum जो पूरा system है उसका लीनियर momentum में कोई भी चेंज नहीं होता, बिकॉज जितना एक लूज करेगा उतना ही दूसरा गेन करेगा, ठीक। बट यही चीज हम लोग energy के बारे में नहीं बोल सकते। Energy के बड़े सारे फॉर्म है, ठीक है। उसे पोटेंशियल और काइनेटिक जो है वो दो मैकेनिकल energy का फॉर्म है। उसके अलावे तमाम और भी energy के फॉर्म है, जैसे heat है, लाइट है, ठीक है, आपका, उम, sound energy है। तो जब दो बॉडी टकराता है तो आप देखो ये कई बार sound प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो sound energy कहाँ से जनरेट हो रहा है? Energy तो conserved क्वांटिटी होता है, कहाँ से आ रहा है? Energy क्रिएट नहीं हो सकता है ना। जरूर वो kinetic energy जो पोजेज कर रहा होगा वही कुछ उसका कुछ पोर्शन sound energy में कन्वर्ट हो गया होगा। या दो बॉडी कई बार टकराएगा तो हीट अप हो जाता है, तो वो heat energy कहाँ से आ रहा है? It can not get out of nowhere. कहीं मतलब कहीं ना कहीं से तो कोई energy कन्वर्ट होके कहीं उसका जेनेसिस होगा ना, energy क्रिएट नहीं होगा। जो एग्जिस्टिंग system में कोई energy है वही कन्वर्ट हुआ होगा, तो केई जो है हीट में कन्वर्ट हो जाता है। कई बार चिंगारी भी निकलता है, तो चिंगारी कहाँ से आया, वो energy कहाँ से आया? वो अल्टीमेटली मैकेनिकल energy ही कन्वर्ट होके हुआ होगा, चिंगारी के फॉर्म में या लाइट के फॉर्म में आया होगा, ठीक है। तो ऐसे केस में जो अगर दो बॉडी मान लो हिट कर रहा है तो ऑफकोर्स हिट, हिट कर रहा है तो उसको वहां पे energy का भी एक्सचेंज हो रहा होगा, जैसे momentum एक्सचेंज हुआ, but momentum exchange equal and opposite होता है। Momentum का दो फॉर्म नहीं होता है, तो एक लूज करेगा दूसरा गेन करेगा, ठीक है, कोई तीसरा बॉडी कोई है नहीं। लेकिन ये चीज हम लोग energy के बारे में नहीं बोल सकते। हालांकि देखिए इसका के बढ़ रहा है, इसका के घट रहा है, लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि एम वन जितना के लूज किया उतना ही एम टू गेन किया है, क्योंकि इस दौरान हो सकता है कि जो मास एम वन जितना के लूज किया है उसका कुछ हिस्सा heat, लाइट या sound में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, उसका कुछ हिस्सा heat, लाइट, sound में कन्वर्ट कर गया हो, तो उस केस में एम टू का के उतना नहीं बढ़ेगा जितना एम वन का के फॉल किया है, क्योंकि जब दो बॉडी इंटरैक्ट करते हैं तो ऑफकोर्स वो interaction में momentum एक्सचेंज इन्वॉल्व रहेगा, ठीक है, क्योंकि फोर्स, फोर्स एक्ट करना मतलब फोर्स जब भी एक्ट करता है तो उसको हम लोग momentum एक्सचेंज के फॉर्म में भी देख सकते हैं उसको, मतलब action of force can be seen as the exchange of momentum also. मतलब हम कहते हैं एम वन एम टू फोर्स लगा रहा है, उसी को दूसरे लैंग्वेज में हम लोग कह सकते हैं दे एक्सचेंजिंग momentum. एक momentum लूज कर रहा है, दूसरा momentum गेन कर रहा है। वहां पे energy का भी एक्सचेंज होता है, बट energy का जब एक्सचेंज हो रहा है तो जरूरी नहीं है कि एक जितना लूज किया मैकेनिकल energy दूसरा उतना गेन कर लेगा। हो सकता है कुछ पोर्शन energy का नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर जाए, जिसको ये पार्टिकल्स क्लेम नहीं करते हैं।
हो सकता है इस पूरे collision के दौरान कुछ energy non mechanical form, non mechanical form मतलब वो energy ये दोनों पार्टिकल को बिलोंग न करके वो सराउंडिंग में डेसिपेट कर जाएगा। जैसे heat प्रोड्यूस हुआ तो कुछ दूर, कुछ देर तक ये दोनों हीटेड रहेगा, उसके बाद वो heat कहाँ जाएगा, सराउंडिंग में चला जाएगा, कूल हो जाएगा। ये तो लॉ है ना कि भाई बाहर का जो टेम्परेचर है वो धीरे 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 heat लूज करके टेम्परेचर बराबर हो जाएगा, सराउंडिंग के टेम्परेचर के बराबर हो जाएगा। उस केस में ये बॉडी जो है heat को कैद करके नहीं रखेगा, वो heat सराउंडिंग में डिसिपेट कर जाएगा। ये इवन लाइट है, चिंगारी प्रोड्यूस हुआ था, चिंगारी थोड़ी चिंगारी चिपका रहेगा मास के साथ, वो तो लॉस्ट हो जाएगा ना, सराउंडिंग में चला जाएगा ना। या sound है तो sound कोई कैद करके नहीं रखता मास, sound प्रोड्यूस होता है वो इन्वायरमेंट में डेसिपेट कर जाता है, आपको सुनाई देगा, दूसरे को सुनाई देगा, धीरे धीरे आगे जाके डिके कर जाएगा, ठीक है। तो वो जो heat, लाइट और sound जो प्रोड्यूस हो रहा है तो वो इन पार्टिकल्स को बिलोंग नहीं करके वो सराउंडिंग को बिलोंग करता है, तो इसलिए उसको non mechanical form of energy बोलते हैं। तो यहाँ पे हो सकता है energy इंटायरिटी में तो हमेशा ही conserve रहेगा, अगर heat, लाइट, sound भी इंक्लूड कर लो तो energy कभी भी नॉन conserve नहीं होता, energy हमेशा ही किसी भी प्रोसेस में energy conserve रहता है। लेकिन अगर हम लोग मैकेनिकल energy का बात करें, हम लोग kinetic energy का बात कर रहे हैं, और हम लोग यहाँ पे एक अजम्पशन ये भी है कि हम लोग मान के चल रहे हैं कि पोटेंशियल energy में कोई चेंज नहीं आ रहा है, यहाँ पे कोई डिफॉर्मेशन नहीं हो रहा है, ये हम लोग अज्यूम करके चल रहे हैं कि डिफॉर्मेशन ये hard ball, they are very hard ball, वो हार्ड बॉल है, ठीक है। तो उस केस में हम लोग मान के चलेंगे कि यहाँ पर, अच्छा हम लोग ये भी मान के चल रहे हैं कि कोई पोटेंशियल energy में घटा बढ़ नहीं हो रहा है, वो सेम लेवल पे है, ठीक है। Just before collision, just after collision potential energy में कोई चेंज नहीं है, कोई डिफॉर्मेशन नहीं है। पोटेंशियल दो फॉर्म का हो सकता है यहाँ पे आपका, एक तो हो गया डिफॉर्मेशन, energy of deformation को हम पोटेंशियल energy बोल सकते हैं, ठीक है। और दूसरा हम लोग का ये ग्रेविटेशनल पी है, तो हम लोग मान के चल रहे हैं कि just before collision, just after, after collision level में कोई डिफरेंस नहीं आया है। अगर इंक्लाइन प्लेन पे भी हो रहा है तो हम लोग जो केस कंसिडर कर रहे हैं just before just after collision का केस कंसिडर कर रहे हैं। और हम लोग यहाँ ये भी मान के चल रहे हैं कि कोई डिफॉर्मेशन भी नहीं हो रहा है, ठीक है, ये हम लोग अज्यूम करके चल रहे हैं, ठीक है। तो ये हार्ड बॉल, हम मान के हार्ड बॉल है, तो हार्ड बॉल मतलब कोई डिफॉर्मेशन इन्वॉल्व नहीं है, ओके। तो उस केस में हम लोग, लेकिन यहाँ पे फिर भी अगर कोई डिफॉर्मेशन भी नहीं है तब भी there is always an option कि वो heat, लाइट और sound में कन्वर्ट कर सकता है। तो ऐसा हो सकता है कि the kinetic energy after collision जो है, assuming कि potential energy is not changing anywhere, तो हम लोग कह सकते हैं कि kinetic energy after collision will be less than equal to kinetic energy before collision. बड़ा तो कभी हो ही नहीं सकता है। तो अगर मान लो कोई नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्जन होता है, उस केस में kinetic energy of the body after collision will be less than kinetic energy before collision.
समझ रहे हैं? अगर के का कुछ डेसिपेशन हो रहा है, कुछ नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है, then K after collision will be less than equal to K before collision. अगर कोई मैकेनिकल energy नहीं डेसिपेट कर रहा है, उस केस में kinetic energy after collision will be equal to kinetic before collision, will be equal to kinetic energy before collision. ठीक है, तो इन जनरल हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि K after collision, what is K after collision? Will be less than equal to V1 dash, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, ठीक समझ में आ रहा है लेस देन इक्वल टू क्यों है? अगर कोई डेसिपेशन मैकेनिकल, कोई भी kinetic energy डेसिपेशन नहीं हो रहा, कोई भी कई नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, कोई हीट लाइट sound प्रोड्यूस नहीं होगा, उस केस में ये इक्वालिटी हो जाएगा, अदरवाइज ये लेस होगा। आ, कुछ energy कन्वर्ट कर गया, कुछ kinetic energy heat light और sound में कन्वर्ट कर जाएगा, उस केस में जो kinetic energy after collision होगा वो less than kinetic before collision हो जाएगा। कितना लेस होगा? जितना कन्वर्जन हुआ है। कितना लेस होगा के जितना कन्वर्ट किया नॉन मैकेनिकल फॉर्म में, उतना के ही कम हो जाएगा। ठीक, तो ऐसे इसको मैनिपुलेट करते हैं इक्वेशन को। ठीक है, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हो? इसको हम लोग लिख सकते हो M two V two dash minus V two equals to M one V one minus V one dash. इसको क्या लिख सकते हो? हाफ हाफ तो कट जाएगा, और चूंकि हाफ जो है वन बाई टू पॉजिटिव संख्या है, तो पॉजिटिव संख्या दोनों तरफ कटेगा तो ये इनइक्वालिटी नहीं पलटेगा। ठीक है, मतलब यही अगर नेगेटिव संख्या कोई हो ना, minus two A less than minus two B और minus two minus two cancel करोगे तो ये हो जाएगा, लेकिन चूंकि हाफ पॉजिटिव संख्या है तो अगर कैंसिल करेंगे तो इनइक्वालिटी में कोई परिवर्तन नहीं होगा। इसको क्या लिख सकते हो? M two V two dash square, हम्म, थोड़ा सा एरर है, ये हटाओ इसको, ठीक, V two square is less than equal to ठीक, वो डैश वाला हटा देना है, ठीक है। Before collision v one v one v two था, अब after collision v one dash v two dash था, ऐसा लिख सकते हो आप, ठीक है। ये सब पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है। After collision v two dash will be more than v two, after collision v one will be, मतलब इनिशियल वेलोसिटी वी वन जो होगा वो वी वन डैश से बड़ा होगा ऑफकोर्स, क्योंकि एम वन का वेलोसिटी घटता है और एम टू का स्पीड बढ़ता है। ये सभी पॉजिटिव है, ठीक। इसको लिख दो सपोज को तीन, आ इसको लिख दिया चार। अब अगर चार को डिवाइड कर दिया तीन से तो क्या आ जाएगा बताओ? This will be v two dash plus v two, inequality में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, सब पॉजिटिव है यहाँ पे, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। हम्म, अगर कोई भी मैकेनिकल energy कन्वर्ट नहीं हुआ हीट, लाइट और sound में तो यहाँ इक्वालिटी आएगा, और अगर कुछ energy कन्वर्ट हो गया है तो ये लेस हो जाएगा, ठीक है। ये इनइक्वालिटी शुरू से चलता आ रहा है, ठीक है। तो कंडीशन वही है, अगर कोई भी के कन्वर्ट नहीं हुआ है उस केस में तो इक्वल हो जाएगा यहाँ पे, और कुछ के मान लो नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट हुआ है तो ये लेस रहेगा। और कितना लेस रहेगा, मतलब जितना ज्यादा energy कन्वर्ट होगा उतना ही ये लेफ्ट हैंड साइड लेस होगा राइट हैंड साइड से, जितना ज्यादा, मतलब क्वालिटेटिवली बोल रहे हैं, वैल्यू टर्म्स नहीं बोल रहे हैं। वैल्यू टर्म्स तो यहाँ वैसा होगा कि जितना कन्वर्ट होगा उतना यहाँ लेस होगा, लेकिन यहाँ तो बड़े सारे हम लोग ऑपरेशन कर दिए ना, आप थोड़ी बोल सकते हैं कि जितना लेस होगा के, जितना के कन्वर्ट हुआ उतना ही ये लेफ्ट हैंड साइड से लेस होगा, क्योंकि अब तो चीज़ ही बदल गया ना, डिवाइड करके तब तो ये वेलोसिटी वाला डायमेंशन में आ गया है। तो लेकिन क्वालिटेटिवली अभी भी ये बोला जा सकता है कि जितना अधिक energy नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट होगा उतना ही left hand side right hand side से कम होगा, मतलब not in terms of magnitude, qualitatively, मतलब ज्यादा energy कन्वर्ट होगा के नॉन मैकेनिकल में तो ये लेफ्ट हैंड साइड ज्यादा कम हो जाएगा राइट हैंड साइड से, ठीक है। मतलब कंपैरिजन मैग्नीट्यूड टर्म्स में नहीं कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि के ई आपका जूल में है और ये आपका मीटर पर सेकंड में है, तो वैसा नहीं करें। हाँ, यहाँ पे कर सकते हैं, जितना के ई कन्वर्ट हो गया है उतना ही लेफ्ट हैंड साइड जो के ई आफ्टर collision होगा वो के ई बिफोर collision से कम होगा मैग्नीट्यूड वाइज भी, बट यहाँ पे नहीं बोल सकते ऐसा, ठीक है। इसको और क्या लिख सकते हो, ये लेफ्ट हैंड साइड है तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, v two dash minus v one dash is less than equal to v one minus v two. Again अगर कोई भी kinetic energy कन्वर्ट नहीं हुआ है नॉन मैकेनिकल फॉर्म में तो ये इक्वालिटी हो जाएगा, ठीक। अच्छा, इसको एक और तरीका है लिखने का, v two dash minus v one dash ठीक, तो हम लोग को एक रेशियो मिल गया है, ठीक है, एक रेशियो मिल गया है। आइए रेशियो हम देख रहे हैं कि less than equal to one है। अब ये रेशियो अगर कोई भी kinetic energy non mechanical form में कन्वर्ट नहीं करता है तो ये रेशियो इक्वल टू वन होगा। अगर कोई भी kinetic energy non mechanical form में कन्वर्ट नहीं होता है तो ये रेशियो एक के बराबर होगा। लेकिन अगर कुछ kinetic energy non mechanical form of energy heat light sound में कन्वर्ट कर जाएगा तो ये रेशियो लेस देन वन होगा। अगर बहुत कन्वर्ट करेगा तो ये रेशियो एक से बहुत छोटा होता जाएगा, ठीक है। मतलब अगर ये रेशियो मान लो थोड़ा सा ही एनर्जी ही कन्वर्ट किया है तो हो सकता है ये रेशियो जो है 0.8 हो, ठीक है। बहुत ज्यादा कन्वर्ट करेगा तो और कम होता जाएगा, 0.2 हो जाएगा, 0.1 हो जाएगा, ठीक है। ये कोई परसेंटेज कन्वर्जन नहीं है मतलब, लेकिन जो ये रेशियो का वैल्यू है वो डिपेंड करेगा कि कितना केई कन्वर्ट किया है नॉन मैकेनिकल फॉर्म में, डिपेंड करेगा, ठीक है। इसका कोई न्यूमेरिकल रिलेशन नहीं है, लेकिन डिपेंडेंस जरूर है। मतलब अधिक केई कन्वर्ट करेगा नॉन मैकेनिकल फॉर्म में तो एक से ज्यादा छोटा होता चला जाएगा, ठीक है। तो ये रेशियो बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया, नहीं? ये रेशियो एक तरह से नेचर ऑफ collision को डिस्क्राइब कर रहा है। ये रेशियो एक तरह से नेचर ऑफ collision को डिस्क्राइब कर रहा है कि कितना, ये आपको एक आइडिया दे रहा है कि कितना केई जो है नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट हुआ होगा, ऐसा आपको ये रेशियो आइडिया दे रहा है। नेचर ऑफ collision के बारे में आपको ये बता रहा है। अगर कोई भी केई नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट नहीं किया होगा तो ये रेशियो एक के बराबर होगा, लेकिन अगर केई कन्वर्ट हुआ होगा तो ये एक से छोटा हो जाएगा, बहुत कन्वर्ट किया होगा तो एक से ज्यादा छोटा होता चला जाएगा। ये रेशियो इस टाइप का चीज आपको बता रहा है, collision का नेचर के बारे में आपको इंफॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए ये रेशियो काफी इंपॉर्टेंट होता है। आ, इसको हम लोग ई से डिनोट करते हैं, जिसको बोला जाता है कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। इसको हम लोग कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन बोलते हैं, E which is equal to V2 dash minus V1 dash V1 minus V2, ठीक है। अब V2 dash minus V1 dash क्या है? V2 dash V two dash minus V one dash क्या है? ये एक तरह से बताता है relative velocity of M two with respect to M one. ये एक तरह से वेलोसिटी है, ये एक तरह से वेलोसिटी है, the rate, rate at which the separation between M one and M two is increasing. नहीं, एक तरह से V two dash minus V one dash, क्योंकि V two dash minus V one dash क्या है, रिलेटिव वेलोसिटी है M two with respect to M one, और we can say the rate at which the separation between M one and M two increases. ठीक है, तो एक तरह से ये वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन है। अब V one minus V two क्या है, ये एम वन का रिलेटिव वेलोसिटी एम टू के रिस्पेक्ट में है, और we can say this is velocity of approach. V one dash V one minus V two is the velocity with which the two bodies are approaching. समझ में आ रहा है आपको? V one minus V two जो हो गया, ये एक वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी से दोनों बॉडी एक दूसरे को अप्रोच कर रहा है। ठीक है, so this is nothing but this is velocity of separation and this is velocity of approach. ये वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन है और ये वेलोसिटी ऑफ अप्रोच है। ठीक, so coefficient of restitution is velocity of separation upon velocity of approach. इसको याद भी रखना पड़ेगा आपको। ठीक है, कुछ चीज है, देखिए बहुत सारी चीज तो हम नहीं बोलते हैं याद करने, फिजिक्स सब्जेक्ट नहीं है याद करने वाला, लेकिन ये आप याद रखिए। ठीक है, क्योंकि इसका यूज पड़ेगा आपको न्यूमेरिकल्स में। Coefficient restitution is very important, तो ये आप याद रखो। और जो हम बोल रहे हैं याद रखो, याद रखो, ठीक है, क्योंकि हम बहुत कम चीज याद करने के लिए बोलते हैं, इसको तो आप याद रखिए। आप कैसे याद रखो वो तुम देखो, ठीक है। हम तो बचपन में देखो ऐसे याद रखते थे, इसको माइनस टू में लिख देते थे और यहाँ भी V two minus V one करते थे, ऐसे हम याद करते थे। आप देख लो कैसे याद करना है आपको, ठीक है। Velocity of separation, velocity of approach है, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन इसको बोलते हैं। तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन आपको नेचर ऑफ collision का आइडिया देता है। अगर ये coefficient of restitution E equals to one है, अगर ये E इक्वल्स टू वन है, इसका मतलब है कोई भी kinetic energy heat light sound में कन्वर्ट नहीं किया है, कोई हीट लाइट sound में कन्वर्जन energy का नहीं हुआ है, मतलब कि मैकेनिकल energy कंप्लीटली conserved है, kinetic energy is completely conserved. और ऐसे collision को हम लोग बोलते हैं elastic collision.
ठीक है, और ई अगर लेस देन वन होगा, ई अगर लेस देन वन होगा तो उस केस में इसका मतलब ये हो गया कि कुछ हिस्सा जो kinetic energy का है वो नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट हुआ है, मतलब के ई आफ्टर collision जो है वो लेस देन के ई बिफोर collision है। के ई आफ्टर collision जो है वो लेस देन के ई बिफोर collision, इसका मतलब कुछ kinetic energy डिसिपेट कर गया है, नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर गया है, और वो non mechanical form of energy particle claim नहीं करता है, तभी उसको नॉन मैकेनिकल ही बोलते हैं, ठीक है। अब वो सराउंडिंग को डिसिपेट कर गया है, तो ऐसे collision को हम लोग inelastic collision बोलते हैं, ठीक है, inelastic collision। अब inelastic collision में ही एक स्पेशल केस आएगा, स्पेशल केस ये आएगा कि ये दो बॉडी एक दूसरे को हिट किया, एम वन एम टू को हिट किया, एम वन का वेलोसिटी हाई था, और ये जब हिट किया तो एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, एक दूसरे के कांटेक्ट में आ गए, ठीक है। और एक दूसरे के कांटेक्ट में आने के बाद हो सकता है कि ये सेपरेट आउट ना हो, मतलब they came in contact and they remain in contact forever. हो सकता है they came in contact and they remain together after collision, ठीक है। रिमेन टुगेदर का मतलब ये नहीं है एक दूसरे से जुड़ गया है, नहीं, लस्सा नहीं लगा हुआ कि चिपक गया है, वो ऐसा दिख रहा है आपको कि मतलब एक दूसरे के कांटेक्ट में आया और फिर साथ ही आगे चला गया। वो कब होगा? वो तब होगा जब we one dash और we to dash बराबर होगा, velocity after collision is same. इसका मतलब हो गया कि they hit each other, came together and then keep on moving together, ठीक है। उस केस में velocity of both the body will be equal, ठीक है। तो ऐसे केस को हम लोग बोलते हैं परफेक्टली inelastic collision। जब we to dash और वी वन डैश बराबर हो जाएगा, there is no velocity of separation, they do not separate out, they remain together. उस केस में ई का वैल्यू जो है वो जीरो हो गया। तो इसको ऐसे लिखो पहले, inelastic तो पूरा केस हो गया, जीरो के बराबर और वन से छोटा। अब इसमें ही एक स्पेशल केस है, when E is zero, E zero कब होगा? When the two bodies are not getting separated, they move together, they hit each other, come together and then remain together, ठीक है, remain together. तो इसको लोग बोलते हैं परफेक्टली inelastic collision, परफेक्टली। यहाँ पे एक चीज समझिए कि कई बार ना मैं देखता हूं कि बुक में या कहीं भी लोग बोलते हैं परफेक्टली elastic है। देखो परफेक्टली elastic और elastic में कोई फर्क नहीं होता।
देखो यहाँ पे elastic में E इक्वल्स टू वन है और इक्वालिटी दस तरीके से नहीं होता है। E is equal to one only in one way. E जो है एक के बराबर सी एक तरीके से होता है। वो तरीका क्या है कि कोई भी के ई डिसिपेट नहीं कर रहा है। But E less than one कई तरीके से हो सकता है। ई आपका 0.9 हो सकता है, 0.2 हो सकता है, 0.1 हो सकता है, मतलब बड़े सा रेंज ऑफ वैल्यूज अलाउड है, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन कितना के ई डिसिपेट हो रहा है, नॉन मैकेनिकल फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। तो इनइक्वालिटी कई तरीके से हो सकता है, लेकिन इक्वालिटी एक तरीके से हो सकता है। इसीलिए परफेक्टली elastic और elastic में कोई फर्क नहीं होता है। Perfectly elastic collision same है elastic collision. हाँ, परफेक्टली inelastic जरूर है, ये एक्सट्रीम केस है, E equal to zero, separate out ही नहीं हो रहा, वो परफेक्टली inelastic collision है, ठीक है, जो कि इसका स्पेशल केस है। ठीक, समझ में आ रहा है आपको ये चीज? Is it very clear? ठीक है, अब यहां से अच्छा क्वेश्चन में आपको यूजुअली कोएफिशिएंट और रेस्टिट्यूशन दिया रहेगा, आपको क्वेश्चन में कोएफिशिएंट रेस्टिट्यूशन दिया रहेगा, या क्वेश्चन में लिख देगा कि elastic है, collision elastic है। जब collision elastic होगा उस केस में आप ई को वन ले लेंगे, ठीक है, ई को वन ले लेंगे, और ई को वन ले लेंगे तो यहां से भी एक इक्वेशन जनरेट हो जाएगा आपका, ई वन हो जाएगा तो यहां से भी इक्वेशन जनरेट हो जाएगा, और एक इक्वेशन यहां से जनरेट हो जाएगा आपका, ठीक है। कई बार देखो क्या करता है लोग कि ये इक्वेशन तो ले लेता है, यहाँ भी इक्वालिटी जनरेट करके एक इक्वेशन बना लेता है, लेकिन वो भी कर सकते हो, लेकिन हम एडवाइज नहीं करते, एडवाइज इसलिए नहीं करते क्योंकि अगर इन दोनों को लेके चलोगे ना तो एक इक्वेशन देखो क्वाड्रेटिक फॉर्म में है, एक इक्वेशन स्क्वायर में है ना जी, तो ये थोड़ा सा सॉल्व करने में लेंदी हो जाएगा। तो यूजुअली आप ट्राई ये करो कि एक इक्वेशन यहाँ से उठाओ और एक इक्वेशन ई को वन करके, इवन elastic भी है ना, तो यहाँ से लो, यहाँ से पिक करो एक equation E equal to one करके, तो उस केस में इक्वेशन वन भी लीनियर रहेगा, इक्वेशन टू भी लीनियर रहेगा, इक्वेशन वन भी लीनियर रहेगा, इक्वेशन टू भी लीनियर रहेगा। लीनियर इक्वेशन हमेशा ही सॉल्व करना इजी होता है, ठीक, समझ रहे हैं आप? तो एक इक्वेशन आपको मिल जाएगा M one V one dash, M two V two dash, ठीक, और एक इक्वेशन आपको मिल जाएगा यहां से E इक्वल्स टू, ठीक है, यानी यहां से आ जाएगा आपका V two dash minus E, ठीक है, और इसको आप ऐसे लिख सकते हो minus of V one dash plus of V two equals to E V one.
minus E V two. और इनको सॉल्व कर लो आप, एक जनरल एक्सप्रेशन निकल जाएगा ना आपका, एक जनरल एक्सप्रेशन आ जाएगा यहाँ से। मान लो हमको वी टू निकालना है, वी टू डैश निकालना है, तो मान लो हम इसको एम टू से गुना कर दिए, सॉरी एम टू से नहीं, एम वन से गुना कर दिए और ऐड कर देंगे तो क्या आएगा, M one plus M two V two dash, V two dash है यहाँ पे, और एम वन से गुना की हो ना, तो ये क्या हो जाएगा, M one one plus E V one, और ये क्या हो जाएगा जी, M two minus E M one V two, ठीक है। तो V two dash is one plus E, ठीक, और थोड़ा बढ़िया से इसको लिखा जाए, so this is V1 plus upon, ठीक, ओके। अब अगर मान लो इसको हम, अ, एम टू से गुना कर दें और माइनस कर दें तो उस केस में क्या हो जाएगा, इसको हमने एम टू से गुना कर दिया और माइनस कर दिया तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, इक्वल्स टू, समझ में आ रहा है जी, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ से आपका V one dash equals to into V one one plus E sorry M two. Verify करना है एक बार, हमको याद नहीं है ऐसा भाई, याद बहुत कम चीज़ की है फिजिक्स में, ठीक है। ऐसे हम लोग लिख सकते हो। Okay, is it all right? Verify भी हो जाएगा, स्पेशल केस हम लोग देख सकते हैं, कुछ कुछ तो हम लोग कॉमन सेंस लगा सकते हो ना। जैसे सपोज करो कि एम वन बहुत बड़ा है एम टू से, एम वन बहुत बड़ा है एम टू से, मतलब कोई मान लो ट्रेन है और ट्रेन के सामने मान लो एक आदमी खड़ा हो गया सुसाइड करने के लिए, हालांकि ऐसा एग्जाम्पल लेना ठीक नहीं होता है। तो अगर ट्रेन के सामने बहुत हल्का एक ऑब्जेक्ट है, ट्रेन के सामने सब हल्का ही रहेगा, तो उस केस में क्या होगा, collision के बाद ट्रेन का स्पीड बदलेगा? नहीं बदलेगा। अरे एक हल्का फुल्का ऑब्जेक्ट रहेगा तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, मतलब ट्रेन मान लो कोलाइड कर रहा है किसी बहुत लाइट ऑब्जेक्ट से, मान लो डस्ट पार्टिकल से तो कोलाइड करता ही रहता होगा, ठीक है, तो उस केस में ट्रेन का वेलोसिटी नहीं बदलेगा। तो ये फार्मूला में भी हमको यही चीज मिलना चाहिए फिर कि if M one is very large compare to M two then V one should not change, V one dash should be equal to V one. Check कर लेते हैं हो रहा है कि नहीं, अगर होएगा तो मतलब हम लोग का सही आ रहा है फार्मूला। अगर मान लो if M one is very very large compare to M two, ठीक है, तो वी वन डैश क्या हो जाएगा, इसको हम लोग क्या लिख सकते हो, one minus E M two upon M one, one plus M two by M one, V one plus one plus E M two by M one, ठीक है। अब एम वन बहुत लार्ज होगा तो क्या होगा, M two by M one will tend to zero, M two by M one will tend to zero, so this is equal to what, V one. सही आ रहा है, ये सब जीरो हो जाएगा ना, so V one dash will be V one. Expected है। अगर कोई ट्रेन मान लो किसी लाइट ऑब्जेक्ट से टकरा जाएगा तो क्या फर्क पड़ेगा ट्रेन का स्पीड, कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, फार्मूला भी वही दे रहा है हम लोग को, ठीक है।
We to dash क्या होगा? We to dash तो, तो देखो we to dash तो हम लोग नहीं बता सकते हैं ऐसे सोच सोच के, फार्मूला से जो आएगा वही आएगा, ठीक है। We to dash भी निकाल सकते हो, we to dash भी यहाँ से निकाल सकते हो, हैं? निकाल दे, मतलब वो एक्सपेक्टेशन, मतलब यहाँ पे तो हम लोग प्रैक्टिकल नॉलेज से हम लोग कह सकते हैं कि V one dash will V one, पर प्रैक्टिकल नॉलेज से we to के बारे में कुछ नहीं बोल सकते हम लोग। तो ये निकाल लो, one plus E M two by M one कर लो, वन प्लस, और यहाँ क्या हो जाएगा जी, माइनस ई वी टू। अब M two by M one zero हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, one plus E V one और माइनस ई वी टू। अगर यही elastic collision होगा तो ई इक्वल टू वन हो जाएगा, तो two V one minus V two हो जाएगा। In case of elastic collision V two dash will be two V one minus V two. जरूरी नहीं है याद करना, ठीक। ये तो हो गया when m1 is very large compared to m2, when m1 is very large compared to m2, ठीक है। अब एक देखिए केस ले लेते हैं when m1 is equal to m2, मतलब m1 जो है m2 के बराबर है, दोनों मास आइडेंटिकल है, तब क्या होगा? If m1 is equal to m2, उस केस में क्या हो जाएगा जी, v2 dash will be, hmm, m1 equal to m2 हुआ तो क्या हो जाएगा, 1 plus E upon two V one plus 1 minus E upon two V two. अब वी वन डैश क्या हो जाएगा, 1 minus E upon two V one और 1 plus E upon two V two. और एम वन एम टू के बराबर है तो and in case of elastic E तो इक्वल टू 1 हो जाएगा, उस केस में क्या हो जाएगा, V two dash will be equal to V one and V one dash will be equal to V two. यानी अगर मान लो elastic collision हो रहा है और दो बॉल दोनों बॉडी आइडेंटिकल है, अगर दोनों बॉडी आइडेंटिकल है और elastic collision हो रहा है तो उस केस में वेलोसिटीज एक्सचेंज हो जाएंगे। मतलब एम वन का वेलोसिटी होगा वो एम टू का हो जाएगा, एम टू का जो है वो एम वन का हो जाएगा। मतलब V two dash is V one and V one dash is V two. ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। When m1 is equal to m2, when m1 is equal to m2.
ठीक है जी। अब m2 अगर बहुत बड़ा हो m1 के तब क्या होगा? M2 अगर m1 से बहुत बड़ा है तब क्या होगा? हम्म, m2 का वेलोसिटी में तो कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है, और m1 रिबाउंड कर जाना चाहिए। उस केस में क्या हो जाएगा? V2 dash will be 1 plus E m1 by m2 v1 and 1 minus E ठीक। अब v1 डैश क्या हो जाएगा? एंड 1 प्लस ई ऐसा आ जाएगा। तो अगर m1, M, m2 m1 से बहुत बड़ा हो जाएगा तो ये जीरो हो गया सब, ठीक है। तो उस केस में v2 डैश क्या हो जाएगा? v2 dash will be v2। वही है कि मतलब कोई बहुत हेवी ऑब्जेक्ट है और उससे कीड़ा मकोड़ा टकराते भी रहेगा तो क्या फर्क पड़ेगा यार, मतलब पीछे से जाके कोई मार दिया, बहुत हेवी है तो क्या फर्क पड़ेगा। मान लो कोई ट्रेन है, अब साइकिल से जा रहे हो और हिट कर दिए, ट्रेन का वेलोसिटी कुछ फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। इसलिए v two dash equal to V, V two है। और वी वन डैश क्या हो जाएगा? वी वन डैश आपका हो जाएगा minus E V one and one plus E V two, ठीक। मतलब अगर, अ, इलास्टिक हुआ तो two V two minus V one हो जाएगा, सही लिखा है ना? हम्म, ठीक है, माइनस ई वी वन, हम्म, ठीक। समझ में आ रहा है ये चीज? ये स्पेशल केसेस थोड़ा याद रखेंगे। एक तो देखो, एक तो कॉमन सेंस है आपका कि अगर एम वन बहुत बड़ा है और जाके किसी लाइट ऑब्जेक्ट को हिट कर देगा तो एम वन का वेलोसिटी में फर्क नहीं पड़ेगा। एम टू बहुत बड़ा है और उसमें जाके कोई पीछे से हिट कर दिया तो एम टू के वेलोसिटी में फर्क नहीं पड़ेगा, तो कॉमन सेंस है। M one equal to M two वाला केस याद रखिए बल्कि आप।
ठीक है, तो elastic और inelastic समझ में आ रहा है जी? Elastic और inelastic क्लियर हो रहा है? ये क्लासिफिकेशन है based on whether K is conserved और not, whether mechanical energy is conserved और नॉट, इस बेसिस पे हमने उसको क्लासिफाई कर दिया है दो भाग में। एक आध दो सवाल कर लेते हैं, फिर हम लोग देखेंगे वो वाला case oblique collision, head on and oblique collision, ठीक है, हेड ऑन और ऑब्लिक collision वाला केस देखा जाएगा, ठीक है। सवाल इसमें होगा मेरे पास, देखिए सवाल, ये सवाल करते हैं, ये कर लिया जाएगा, ये भी कर सकते हैं, ये सब ऑब्लिक का हो जाएगा, ये भी ऑब्लिक का हो जाएगा, ये भी ऑब्लिक का हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन सवाल के पहले ऑब्लिक collision पढ़ लेंगे और ये तीन सवाल हम लोग करते हैं, ठीक। देखिए क्या क्वेश्चन है, A ball of mass m moving with a velocity v along x-axis strikes another ball of mass 2m kept at rest. एक बॉल है, एस सी वर्मा के देखो क्वेश्चन लिए हैं हम, अच्छा क्वेश्चन सब है, ठीक है, मतलब समझने के लिए। एक्स एक्सिस के अलावा मूव कर रहा है और दूसरा बॉल जो है 2m है, रेस्ट पे रखा हुआ है। First ball come to rest after collision, ये बिफोर collision का केस है, ये केस बिफोर collision का है। लिख रखा है first ball comes to rest, पहला बॉल जो है रेस्ट पे आ गया आफ्टर collision, पहला बॉल जो है m1 जो है वो रेस्ट पे आ गया और दूसरा बॉल क्या हो गया, ब्रेक कर गया दो इक्वल पीस में, 2m जो है ब्रेक कर गया, एम एम दो इक्वल पीस में ब्रेक कर गया, ठीक है। One of the piece start moving along Y axis, अच्छा एक्सिस भी ड्रॉ कर ले हम लोग एक बार, ये एक्स है ये वाई है। क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखिए पढ़ना है, physics का सवाल में कभी भी जल्दबाजी नहीं होना चाहिए, physics का सवाल में कभी भी जल्दबाजी नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन सही से पढ़ना ही समझो पहला स्टेप है। 20% क्वेश्चन, 30% क्वेश्चन तो वहीं सॉल्व हो गए जब क्वेश्चन आप सही से पढ़ लिए। क्वेश्चन सही से पढ़ लिए तो 20% समझिए क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, अगर अच्छे से पढ़ के समझ गए क्वेश्चन को तो, ठीक है। लोग बहुत जल्दी में रहता है, पता नहीं आजकल क्या लोग हो गया है, जल्दी शॉर्टकट ट्रिक्स, ठीक है, मतलब पता नहीं, I don't know. Exam qualify भी ऐसे बच्चे कर जाएंगे ना तो आगे नहीं अच्छा करेंगे, ठीक है, जो बिना समझे चीज़ों को किया है और बिना समझे, इसलिए बहुत ज़्यादा सवाल करना पड़ जाता है वैसे केस में। अगर समझे रहेंगे physics को तो कम सवाल करके भी आप बहुत अच्छा रैंक ले आएंगे, ठीक है, सेटिस्फेक्शन अलग ही होगा फिर, और मज़ा भी आएगा आपको, ठीक है। तो देखिए क्या बोल रहा है, one of the देखो हम भी विषयांतर हो गए। And the, the first ball comes to rest after collision and the other breaks into two equal pieces. Other breaks into two equal pieces. ये जो है ना दो इक्वल पीस में ब्रेक कर गया, जिसमें one of the piece start moving along y axis. एक तो चला गया y axis की तरफ, ठीक है। अच्छा, what will be the velocity of the other piece? देखो सारा momentum x के along था बिफोर collision, तो momentum is always conserved. अगर ये पूरा system लोगे ना तो momentum हमेशा ही conserve रहेगा, ठीक है। अब दूसरा पीस कहाँ जाएगा बताओ? मान लो let velocity of other piece is, अच्छा ऐसे बिफोर आई राइट समथिंग बताओ दूसरा पीस का डायरेक्शन किधर होगा? पहले देखो लीनियर momentum y direction में पहले नहीं था, अभी क्या हो रहा है, एक पीस का लीनियर momentum y direction में आ गया। देखो net linear momentum after collision भी y direction में जीरो होना चाहिए, because linear momentum, देखो linear momentum component wise conserve होता है, मतलब लीनियर momentum जो है पूरा का पूरा conserve हो जाएगा, कंपोनेंट वाइज भूल जाओ, ठीक है। मतलब y direction में लीनियर momentum नहीं है तो आफ्टर लीनियर momentum एक वेक्टर क्वांटिटी है, और लीनियर momentum conserve होने का मतलब है उसका दोनों कंपोनेंट conserve होगा, पी एक्स भी और पी वाई भी, क्योंकि देखो यहाँ पे system है, इस पे नेट फोर्स जीरो है। अगर इस पूरे को हम लोग बॉडी नंबर वन और बॉडी नंबर टू को system मान लें तो जो भी इंपल्सिव फोर्स लगा वो इंटरनल फोर्स बन जाता है, यानी इस पूरे system पे कोई भी नेट फोर्स नहीं लग रहा है, नेट फोर्स नहीं लग रहा है तो linear momentum as a vector quantity conserve रहेगा। Linear momentum as a vector quantity conserve होने का मतलब है कि linear momentum in x direction and linear momentum in y direction both will be conserved. तो लीनियर momentum y direction में यहाँ जीरो है, तो यहाँ भी लीनियर momentum y direction में जीरो होना चाहिए, ठीक। और लीनियर momentum x direction में यहाँ क्या है, लीनियर momentum x direction में एम वी है, तो यहाँ भी एक्स डायरेक्शन में linear momentum after collision M V होना चाहिए। यानी ये तभी हो सकता है जब दूसरा पार्टिकल कुछ इस डायरेक्शन में ऐसे मूव करेगा, ठीक है, दूसरा पार्टिकल कुछ ऐसे डायरेक्शन में मूव कर जाएगा, इसका वेलोसिटी भी दिया हुआ है जी हाँ, वी वन दिया हुआ है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसका ना दो कंपोनेंट आएगा, एक एक्स के अलॉन्ग आएगा, एक वाई के अलॉन्ग आएगा, और वाई के अलॉन्ग जो आएगा वो इसको किल कर देगा, नेट लीनियर momentum जीरो कर देगा, और एक्स के डायरेक्शन में भी आएगा, ठीक है। मतलब ये कुछ ऐसा होगा, थीटा निकालना पड़ेगा, ठीक है। आइए सपोज करो कि वेलोसिटी we डैश है, तो ये थीटा कुछ ऐसा होगा सच दैट कि पी वाई आफ्टर collision क्या हो जाएगा, M V one minus M V dash cos theta and this should be equal to zero, क्योंकि linear momentum in y direction before collision में जीरो है। और एक्स डायरेक्शन लीनियर momentum क्या आ जाएगा, एक्स डायरेक्शन लीनियर momentum हो जाएगा एम वी डैश, हम्म, नहीं गलत लिख दिया यहाँ पे, देखो साइन थीटा करो इसको, ये हो जाएगा M V dash cos theta, linear momentum in x direction. और यहाँ linear momentum in x direction क्या है, एम वी, ठीक। टू एम तो जीरो है ना, टू एम तो मूव कर नहीं रहा, तो यहाँ से निकल जाएगा वी डैश तुम्हारा, हम्म, निकल जाएगा। ये देखो M V dash sine theta is M V one, M cancel कर दो सब, तो स्क्वायर एंड ऐड कर लोगे तो वी वन डैश क्या आ जाएगा, it will be V square plus V one square, ये आ जाएगा। क्योंकि वेलोसिटी बोला है, थीटा भी निकाल लो, थीटा क्या हो जाएगा जी, tan inverse V one upon V, ठीक। डायरेक्शन भी निकल जाएगा और वेलोसिटी भी निकल जाएगा। समझ में आ रहा है ये चीज, क्लियर है? हम्म, ठीक है, लीनियर momentum कंजर्वेशन से हो जाएगा, ये क्लियर होना चाहिए, तिरछा जाएगा, ठीक। इन जनरल ऐसे भी देखो, अगर बिल्कुल मैथमेटिकल माइंड लगाएंगे हम लोग तो ऐसा भी लिख सकते हैं, let velocity of the other piece is v dash and v dash is say v x i cap plus v y j cap. कोई बहुत मैथमेटिक्स का बंदा होगा तो कहेगा कि यार इतना क्या फिजिक्स लगा रहे हो, मैथमेटिक्स लगा, लेकिन देखो फिजिक्स लगा के चीज़ों को करना ही सक्सेस है हम लोग का, मैथमेटिक्स तो हो ही जाएगा। अब after collision linear momentum x direction में क्या हो जाएगा, एम वी एक्स, ठीक है, इक्वल्स टू एम वी, और linear momentum in y direction is M V Y minus M V one, में जीरो हो गया। ऐसे भी आप लिख सकते हो। यहाँ से क्लियर आ जाएगा कि जो रिमेनिंग पीस का एक्स कंपोनेंट है वो वी है और वाई कंपोनेंट जो है minus V, sorry V one है, तो नेट वेलोसिटी हो जाएगा v x square plus v y square, जैसे v square plus v one square. ऐसे भी बोल सकते हो, बट ठीक है, इतना निर्जीव होके नहीं करना है, सजीव होके करिए, ठीक है, और समझते हुए करिए। Okay, let's move to next question.
ये क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, ये भी एस सी वर्मा का क्वेश्चन है। S C Verma is good book to start with, ठीक है। हम लोग जब जेई का तैयारी करते थे, हम 98 में क्वालिफाई किए थे, मेरा 1710 रैंक था उस समय। बहुत सेटिस्फाइड तो नहीं थे हम अपने रैंक से, बट ठीक है, चलो कोई नहीं, बढ़िया है, कॉलेज वाज गुड। तो हम लोग देखो उस समय तो एस सी वर्मा शुरू करते थे, then we use to do Irodov, तो उसमें सब्जेक्टिव का ज़माना था, ठीक है। अब तो इरोडोव ज़्यादा लोग नहीं लगाते हैं, अब कोचिंग का मटेरियल ज़्यादा यूज करता है लोग। एनीवे ठीक है, मतलब प्रैक्टिस करना चाहिए। तो S C Verma is good book to start with. क्या क्वेश्चन देखो, a bullet of mass 50 gram is fired from below, नीचे से फायर किया इसको, into the bob of mass 450 gram, ये आपका 450 ग्राम है और ये कितना है जी, 50 ग्राम। कहीं बंदूक फायर किए हैं आप लोग? हम्म, हम तो फायर किए हैं, हमारे घर में बंदूक था। तो 50 gram is fired from below into the bob of mass 450 gram of a long simple pendulum as shown in figure. The bullet remains inside the bob. Bob में जाके घुस गया, अंदर ही रह गया, ठीक है। Inside the bob, and the bob rises to a height of 1.8 meter. Find the speed of the bullet. मान लो कि speed of the bullet v है, ठीक है, let speed of bullet is v, is v, ठीक। तो बॉब का वेलोसिटी क्या होगा? देखो बुलेट बॉब पहले रेस्ट पे था, linear momentum just before and just after collision will be conserved. Linear momentum just before and just after collision will be conserved. क्यों हम बोल रहे हैं ऐसे जस्ट आफ्टर जस्ट बिफोर? क्योंकि देखो ये वर्टिकल के लॉन्ग है, देखो तो लॉन्ग टाइम आफ्टर collision तो लीनियर momentum चेंज कर जाएगा क्योंकि एमजी फोर्स लग रहा है ना नीचे, तो जस्ट आफ्टर जस्ट बिफोर का लीनियर momentum conserve कर सकते हैं हम लोग। ये नहीं कर सकते कि linear momentum just before collision is equal to linear momentum long time after collision, नहीं बोल सकते हो, क्योंकि लॉन्ग टाइम आफ्टर collision बोल दोगे तो लॉन्ग टाइम में तो एमजी भी momentum में चेंज क्रिएट कर देगा, लॉन्ग टाइम में तो एमजी भी momentum में चेंज क्रिएट कर देगा, दो एमजी इज नॉट इंपल्सिव, लेकिन लॉन्ग टाइम तो कोई भी स्मॉल फोर्स भी लगेगा तब भी वो लीनियर momentum में चेंज क्रिएट कर देगा। तो इसलिए हम लोग कह रहे हैं just before and just after linear momentum conserve कर सकते हैं हम लोग। तो क्या हो जाएगा, linear momentum just before collision क्या है, 50 ग्राम को हम लोग क्या लिखते हैं, 0.05 इंटू वी इक्वल्स टू, ये linear momentum just before collision है, जस्ट आफ्टर collision 450 प्लस 50 500 ग्राम, V dash, मान लो वी डैश है velocity just after collision, velocity of bob just after collision is v dash, तो क्या बन जाएगा जी, v dash will be zero point zero five upon zero point five, v upon दस है ना, v upon ten, v upon ten आ जाएगा ये। अच्छा ठीक, आगे चलते हैं। अब हम लोग को v निकालना है, अब हम लोग को v निकालना है ना, ठीक। अब ये ऊपर जा रहा है कितना बॉब, 1.8 मीटर, तो फार्मूला क्या है तुम्हारा, मतलब ऊपर जाके कहीं जीरो भी हो जाएगा ना वेलोसिटी, फिर वहां से रिटर्न बैक करेगा, तो 1.8 मीटर जाके ऊपर जाके जीरो हो जा रहा है। तो फार्मूला है v square equals to U square minus two g h, final velocity zero हो जा रहा है। और यू स्क्वायर क्या है, यू स्क्वायर जो है यहाँ पे वी डैश है, v dash square minus two g h, g कितना ले लें दस, एच कितना ले रहे हैं 1.8, तो वी डैश क्या हो जाएगा, वी डैश हो जाएगा आपका अठारह दूनी छत्तीस अंडर रूट छः मीटर पर सेकंड, ठीक है। ये आपका आ गया छः मीटर पर सेकंड, यानी v जो हो जाएगा वो 60 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है? Momentum कंजर्वेशन कर देंगे हम लोग यहाँ पे, ठीक है, ठीक चलेगा। ये देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the two balls shown in figure, two balls shown in figure are identical, identical मतलब मास बराबर बराबर है, साइज भी बराबर है, आइडेंटिकल मतलब, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, द फर्स्ट, मैं सी से ढक नहीं रहा ना क्वेश्चन, ठीक है, अब ठीक है, अब नहीं ढक रहा होगा। हाँ, तो क्या हो रहा है, two balls shown in figure are identical, the first moving at a speed v towards the right, ये राइट डायरेक्शन में मूव कर रहा है, and the second staying at rest, the wall at the extreme right is fixed, ये वॉल फिक्स है। Assume all the collision to be elastic, सारा collision elastic है। Show that the speeds of the ball remain unchanged after all the collision takes place. क्या क्या collision हो रहा है यहाँ पे देखो, एक तो ए बी से हिट करेगा। अ-, अभी हम लोग देखे थे कि elastic collision में मासेस जब बराबर हो जाते हैं तो वेलोसिटी इंटरचेंज कर जाता है, यानी जब इसको हिट करेगा तो इसका वेलोसिटी v हो जाएगा, ये रुक जाएगा नहीं, आपका ए, इसी में समझ लो फिगर में, ए जब हिट करेगा बी को तो ए का वेलोसिटी और बी का वेलोसिटी इंटरचेंज कर जाएगा। elastic collision ना मासेस बराबर है, तो बी का वेलोसिटी we हो जाएगा, ए का वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, ठीक। अब ये वाल को हिट करेगा, वाल को हिट करेगा, वाल बहुत ही मतलब elastic collision होगा, और जब वाल को हिट करेगा तो क्या होगा, elastic collision में के ई conserved रहता है, के ई बिफोर collision के ई आफ्टर collision सेम रहता है। तो अगर वैसे केस में क्या होगा, वाल में तो अच्छा देखो वाल का एक चीज समझो, यहाँ पे थोड़ा सा हम एक चीज बताना चाहते हैं आपको। देखो जब वाल को हिट करेगा तो हम क्या बोल रहे हैं, हम कह रहे हैं के ई बिफोर collision और के ई आफ्टर collision सेम रहता है। अब जब वाल को हिट करेगा तो वाल तो देखो पहले भी रेस्ट पे था, बाद में भी रेस्ट पे रहेगा, पहले भी रेस्ट पे था, बाद में भी रेस्ट पे रहेगा। उस केस में जो के ई आफ्टर collision है, मान लो कि ये बॉल का वेलोसिटी we dash हो जाता है, तो के ई आफ्टर collision क्या हो जाएगा, के ई आफ्टर collision जो है m into V dash square हो जाएगा, और के ई बिफोर collision क्या हो जाएगा, one by two M V square, यानी we dash जो हो जाएगा वो वी के बराबर होगा। कहने का मतलब ये वी से हिट करेगा तो वी से ही लौटेगा वापस, मतलब elastic collision हो रहा है वाल के साथ, तो वी से हिट किया तो वी से ही वापस आ जाएगा, ठीक। तो के ई आपका conserve हो गया। अब यहां पे एक चीज बताओ, what about linear momentum, what about linear momentum, क्या लीनियर momentum conserve हो रहा है? देखो यहां पे पी जो है, अगर इसको एक्स डायरेक्शन मानते हो तो यहां जो बॉल का पी है वो एम वी है, आई। अब जो फाइनली पी है वो क्या है, वो माइनस एम वी है। इसको हम लोग अगर एम वी आई लिखोगे तो collision के बाद जो आ जाएगा आपका momentum बॉल का माइनस एम वी आई के, यानी अगर ये एम वी है momentum तो collision के बाद माइनस एम वी है, मतलब चेंज इन लीनियर momentum जो है ना आपका बॉल का, वो टू एम वी के बराबर हो जाएगा। बात समझ लो, P F minus P I करो आ जाएगा, P F minus P I vector quantity में minus M V I minus M V I minus two M V I हो जाएगा। बात समझ लो, अगर डेल्टा पी वेक्टर टर्म्स में लिखोगे ना आप तो ऐसे लिखोगे P F minus P I, ये माइनस टू एम वी आई हो जाएगा। मतलब अगर स्केलर फॉर्म में देखो तो एक बॉल जब हिट करता है elastic collision से और वापस जब रिबाउंड करता है सेम वेलोसिटी सेम, uh, स्पीड से, तो उसका के ई तो conserve रहता है, लेकिन अगर बॉल का momentum देखा जाए तो बॉल का momentum जो है वो चेंज करता है। तो ऐसे केस में फिर कैसे आप, अ, बोलो कि लीनियर momentum collision में सेम रहता है, कैसे आप बोलोगे लीनियर momentum collision में सेम रहता है? हम्म?
कैसे जस्टिफाई होगा बताओ? Linear momentum conservation, linear momentum हमेशा ही कंजर्व रहता है। तो इसको थोड़ा समझो, ये क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है। जैसे मान लो कि कोई बॉल है से वन के जी का और ये मान लो टेन के जी का है, तो ऐसे केस में क्या होता है, अगर मान लो ये टेन मीटर पर सेकंड मूव कर रहा है, अब हिट करेगा तो क्या होगा, आप देखो कि इसका Momentum बढ़ेगा, इसका Momentum घटेगा, इसका Momentum बढ़ेगा और इसका घटेगा। ये अगर मान लो जीरो पे सपोज करो और ये हिट किया, इसको हिट किया, तो उस केस में जितना Momentum लूज करेगा उतना इसका Momentum बढ़ेगा, Momentum बढ़ेगा लेकिन वेलोसिटी बहुत ज्यादा नहीं बढ़ेगा, क्योंकि देखो Momentum is M V, ये जितना लूज किया, अगर मान लो सपोज करो कि ये टेन से घट के आठ मीटर पर सेकेंड हो गया, सपोज करो, हम कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, यानी जो Momentum लूज करेगा वो टू के जी मीटर पर सेकेंड लूज किया, अब इतना ही Momentum ये गेन करेगा, जब ये Momentum गेन करेगा इतना ही तो इसका वेलोसिटी क्या बनेगा, टू के जी मीटर पर सेकेंड बाई टेन, यानी zero point two metre per second velocity इसमें आएगा। बात समझ लो, अगर मान लो ये बॉडी, ये बॉडी एक वन के जी का एक टेन के जी का है, ये टेन मीटर पर सेकेंड जा रहा था, collision के बाद मान लो कि आठ मीटर पर सेकेंड हो गया, तो इसका Momentum लॉस्ट कितना हुआ, टू के जी मीटर पर सेकेंड। इसका Momentum गेन क्या होगा, जितना ये लूज किया उतना ये गेन करेगा, क्योंकि Momentum तो कंजर्व क्वांटिटी है। तो इसका गेन कितना होगा, जीरो पहले था टू के जी मीटर पर सेकेंड, लेकिन वेलोसिटी कितना बढ़ा, जीरो पॉइंट टू। ठीक, अगर यही मान लो सौ, दस के बजाय सौ हो जाए तो, और ये मान लो यही केस अभी भी है, तो ये कितना टू के जी मीटर पर सेकेंड लूज किया, और इसका वेलोसिटी फिर क्या हो जाएगा, zero point zero two metre per second. बात समझ आ रहा आपको? ये Momentum तो गेन कर रहा है लेकिन स्पीड बहुत ज्यादा नहीं बढ़ रहा है, स्पीड बहुत ज्यादा नहीं बढ़ रहा है। ठीक है, ऐसे ही मान लो बहुत ज्यादा अगर मान लो हेवी हो जाए, जैसे वॉल है, उस केस में क्या होगा, वॉल का मास इनफाइनाइट है, वॉल का मास इनफाइनाइट है, तो हम यहां भी कह सकते हैं कि ये Momentum lost by the ball हुआ, तो ऑफकोर्स वॉल का Momentum इतना बढ़ा, वॉल का Momentum इतना बढ़ा, लेकिन वो वेलोसिटी टर्म्स में आपको कुछ भी नहीं दिखेगा, वेलोसिटी टर्म्स में कुछ भी नहीं दिखेगा कि मास इनफाइनाइट है। ठीक है, यहाँ Momentum कंजर्वेशन वायलेट नहीं हो रहा है, Momentum बॉल का चेंज हो रहा है तो Momentum वॉल का भी चेंज हो रहा है, लेकिन वॉल में जो Momentum चेंज हुआ और जो बॉल में Momentum चेंज हुआ इन मैग्नीट्यूड बराबर रहेगा, लेकिन वो Momentum चेंज जो वॉल में हो रहा है वो वेलोसिटी के टर्म्स में आपको कुछ भी नहीं दिखेगा क्योंकि वॉल का मास इनफाइनाइट है। तभी हम लोग ये बोलते हैं कि जो हेवी ऑब्जेक्ट होता है they are very good at absorbing momentum and very poor at absorbing energy.
जो हेवी ऑब्जेक्ट्स होते हैं ना, वो momentum एब्जॉर्ब करने में बहुत अच्छा होता है और energy एब्जॉर्ब करने में बहुत पुअर होता है। मतलब आप वॉल से टकराओगे ना तो आपका के कुछ भी नहीं लेगा, लेकिन momentum पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा। वॉल जो है momentum पूरा एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, लेकिन के नहीं ले रहा है, के एब्जॉर्ब। तो हेवी ऑब्जेक्ट का प्रॉपर्टी यही है, they are good at absorbing momentum and very poor at absorbing energy, ठीक है, समझ रहे हैं? तो यहाँ पे एक केस आ गया, इसलिए आपको हम बता दिए ये सब, ठीक है। क्योंकि देखो ऐसे तो ध्यान नहीं रहता है ना, क्वेश्चन में ही आपको ध्यान रहेगा कि क्या बताना है ना, तो इसलिए we will keep on discussing whatever comes. हाँ, तो देखो यहाँ पे elastic collision होगा, ये वी से हिट करेगा, वी से रिबाउंड करेगा, वी से रिबाउंड करेगा, अब वी से होते हुए फिर इसको हिट करेगा, फिर elastic collision हो जाएगा, तो आपका एक्सचेंज हो जाएगा वेलोसिटी। अब फिर से इसका जो है वेलोसिटी वी हो जाएगा और ये रेस्ट पे आ जाएगा, ठीक है। तो स्पीड सेम रह गया, वेलोसिटी बदला है, पहले वी इधर था, अभी वी इधर है, ठीक है। ये रेस्ट पे था, ये रेस्ट पे ही आ जाएगा वापस से। बस ये पहले, पहले ये था, वी से मूव कर रहा था, इसको हिट किया इलास्टिकली, ये रेस्ट पे आ गया, ये वेलोसिटी भी वेलोसिटी इंटरचेंज हो गया। अब ये वॉल को हिट किया, रिबाउंड किया वी से, फिर रिबाउंड किया, फिर इसको हिट करेगा, फिर इसको हिट करेगा, तो वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाएगा। ये रेस्ट पे था, अब वी वेलोसिटी हो जाएगा, और ये जो मोशन में था ये रेस्ट पे आ जाएगा, ठीक है। तो वेलोसिटी जो है पलट गया, लेकिन स्पीड सेम रह गया। स्पीड पहले भी ए का भी था, अभी भी वी है, पहले भी ये रेस्ट पे था, फिर रेस्ट पे आ जाएगा, ठीक। तो ये ऐसे बोल रहा है। आई होप यू अंडरस्टैंड, ठीक है, आई होप यू अंडरस्टैंड, ठीक है जी, समझ में आ रहा है जी आपको। तो ये यहीं पर रोक देते हैं, फिर नेक्स्ट लेक्चर में, अ, वो ऑब्लिक collision वाला केस करते हैं, ठीक है। Thank you very much.